है पर यह यहां पर कि थंडा पानी यहां पर निट्रली डाल जा रहा हूं तो सामने में हडिमदेवी का मणली यहां पर आपको इस फोटुट शूट करवा सकते हैं तो हेलो स्वागत है अब सभी का हमारे एक और नए व्लोग में कैसे हैं आप लोग आप आप तो बहुत अच्छे होंगे तो फिलाल मैं हूं मनाली में और आज मनाली में अपना पहला दिन है और मैं जा रहूं अभी लोकल साइट सिंग के लिए तो यहां पर आते हैं तो लोक अब हडिमा देवी टैंपल के लिए जा रहे हैं लोग और अपने होटल से पास में है 15-20 मिन का वोकिंग डिस्टेंस होगा और फिर हमें थोड़ा जो हडिमा देवी टैंपल वो थोड़ा ना ऊपर पड़ता है और जो हमने होटल लिया है वो भी अपना थोड़ा ऊपर की तरफ ही है तो हडिमा देवी टैंपल तो पास में है लेकिन जो भाई मॉल रोड है वो थोड़ा दूर पड़ जाता है यहां से बाकि व्यू तिखाता हूं भाई मैं सामने पहाट देखो कितना सुन्दर लग रहा है दूर पड़ रही है तो मतलब एक दम चमक रहा है वाई यह तो यह यह जाता है था पर कितना दूर होका यहां से बेंदे की है शोटकट तो अपने शोटकट पकड़ लिया वही रास्ता और हडिमा देवी टैंपल तरफ जा रहे हैं और पीड देखो बाई कितने यहां पर लंबे-लंबे पेड पहाड इला के मैं ऐसी पेड़ होते तें यहां बहुत बड़े बड़े पेड़े इनके बीच में से महडिंबा देवी मंदिर्कर लिए जा रहे हैं हुआ στο wahyu वह कहाँ से जॉटquesewa चाहए और यह भाई देखो कितनी मेहनद कर रहा है क्या गुलाब जामूना भाई है छोटे छोटे है तो यहां की लाइफ भी न बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होती है देख रहे हो भाई कितनी मेहनद कर के इतना ऊपर लेकर जा रहा है खाने पीने का समान और भाई मैं तो थक चलते चलते नीचे से ही आया हूं बाकि मैंने हुटी डाल दी ती क्योंकि यहां पर जो थोड़ी मतलब जादा नहीं लेकिन थोड़ी थोड़ी जाद़ी रुपीज तो गईस अभी हम पहुँच चुके हडिमबा देवी टैंपल पर यहां पर याक है भाई तो पीछे में हडिमबा देवी टैंपल आपको पता ही होगा हडिमबा देवी कौन है भाई पाचो पांडम मेंसे जो थे अपने क्या नाम है गदादारी भीम उनकी वाइफ थी हडिमबा और उनके पुत्र थे गटोचकच तो सामने में हडिमबा देवी का मंदीर है और यहीं पर पास में ही गटोचकच का भी मंदीर बना हुआ है तो यहां पर भाई आप ऐसे फोटो शूट भी करवा सकते हैं यहां पर आपको कॉस्ट्म मिल जाएगी कि यहां पर जाईए और फोटो शूट कराई जैसे सब लोग करवा रहे हैं और अगर आपको मंदीर में दर्शन करने तो थोड़ी लाइन लगी होगी है लाइन में लगके दर्शन भी कर सकते हैं अंदर में तो इसके साइड में जस्ट आपको देखने को मिलेगा यह दूं यह लंबे-लंबे बहुत सारे पेड़ वगएर आएं तो उसमें अच्छी फोटो जाती है तो लोग इसमें जाके फोटो शूट करवाते हैं तो अभी हम आई हैं यह जो पीछे मेरे देख रहे हैं आप यह सब जो हैं सेब पेड़ा है लेकिन अभी इनमें से सब में से से आ सब इन पर से आ जाते हूंगे तो बहुत बढ़ी हलगते हूंगे पेड़ दिखने में और बाकि मैं लोकेशन बताओ नो सामने की तरफ आपका वो हिडम बदेवी टेमपल है नीचे उतर के आना पड़ेगा और यहां पर मिलेगा आपको तो अब हम एक शौटकट लेके जा हूं तो मैं आप यहां पर देख रहे हैं वह उंकल खड़ें पीछे में वह बिजली वाले के साइड में यहां पर जिप लाइन भी होता है तो वह एक्टिविटी अगर आपको करनी है जिप लाइन तो वह भी कर सकते हैं थोड़ी दिवर तो गुमाते हैं 50 रुपे लेते है और बागी शोटकट है उसी के पीछे से अपना कुछ ऐसा रास्ता इधर से निकल रहे हैं यहां मौल रोड की तरफ और यहां पर वैसे रहने वहने के लिए न बहुत सारे होस्टल होटल वगेरा भी है तो रहने की ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और जब सीजन में आओगे तो थोड़ा में का होगा ओफ सीजन में होगे तो थोड़ा अपसी हिसाब से आपको कम पड़ जाएगा यहां मौल वर्ड चले जाएंगे दर से चले जाएंगे रास्ता देख लो भाई कैस्ता है वाया यह तो अलगी एडवेंचर हो गया वैसे हम वहां से जाते हैं उधर हेड यह तो पकडंडियों पे पहुंच गया है अब यहां पर समाल के चलना पड़ेगा थोड़ा वाई पान ही कि आवाद आरी तुम तेज वो देखो तो इस अब मनाली के मौल रोड पे और पीछे देख रहे हैं और बता हूं तो यहां को जाता है तो अच्छा लगता है बाकि अब यहां पर हम कुछ खाने के लिए जा रहे हैं थोड़ा खा लेते हैं कुछ की भूप सी लग रही थी तो गया करें तो अब आए बाइड करें है भाई अलो टिक याड़ चैटर पे अबर अबर अधर करें हैं भाई का चल्न स्सक्राइब करो यह इमाम्स विर्ट दवात कौना है तो आप लिए हम मौल रोड पे और यहां पर यहां पर एक बर्गर और गराना है वागर गराने वाइशा अब आदे निकल राई के ज़से ज़से जब कुछ निए अब दोड़ा है तिस तो अच्छा भें है तो गईस अभी हम जाने वसिस्ट टैंपल और हमने एक आटो गरी है वही हमें तो मिले था मनाली मौल रोड से और वहां से चार बंदे हो गए थे हम तो तेट सो रुपए गया भाई छोड़ काएगा में वसिस्टैंपल पर वहीं चल रहे है कितना टाइम लगता है पंदरा मिनेट लगता है था किलोमेटर है वहां से मौल रोल से वसिस्टैंपल और सामने का व्यू देखो भाई का जबर रस्ता रहा है व्यू सामने का बहार भाई गजब लग रहा है यहां से तो कि लुग यहां से टाइब लगता है तो गाइस अभी हमने ओट रुक वालिया भाई तनों मस्त वियो आ रहा था ना कि हमारा मन करा कि यहां पे एक बर उतर क्यों देखा है बहुत ही गोजब का वियू लग रहा है देखो पीछे और साइद कल हम उपर भी जाएंगे पहाड़ों पर देखते गाई शीशू अगे जाएंगे वहां पर बर्फ अगयरा होगा तो और भी मस्त लगेगा वाकि नदी देखो वाई कितना तेज चल रहा है ना नदी यह देखो पानी भी भाई साब एकदम चिल्ड होता है और यहां पर जो किस होटल में रुके थे वहां पर पानी भी चिल्ड था वाई जब गीजर नहीं चल ला था हमारा तो गईस अभी हमाएं वसस्ट मंदिर पर तो यह जो देख रहे हैं आप वसस्ट मंदिर है यह पूरा और यहा हो भाई वससट मंदेर अंदर से लेकिन अब मंदिर जो ऐसी बन था थीन वजे cocky लगता मंदिर तो बाहर से देख सकते हैं आप मंदेर संदर deiक रहा है बाइं दो वजे से तीन कि तक मंदिर बन रहता है अजम को ओध कि यहां से ण्होड़ए साथर्शन भी आप तोई सबी जा रहे हैं जहां पर इस नांग करते हैं पुरुष जहां पर गरम पानी आता है देखते हैं कि गरम पानी है गरम हांक रहती है कि अंचल भी घरम है क्या बहुत नहीं फ़ेले गते गर्वार पानी है कि यह पानी कि तरसे रहा है यह पाण मतलब शंजा नहीं कि वह लगा दान जाए पानी जा रहा है अंधर मेरा पैर दॉपर आज से अच्छा गर्मी पाने एंग पर काया रहे इंकल की थंडा पानियों यहां पर बहुत गरम पानीं में लिटरल हमाई जुए ने डाला जाघ़ा इ Eyes Ancient実 आरे पही पही ने डाला जा रहा रहा है रहा है बहुत गरम भाइन गरम पानिया नहीं हो पाई आ रहे है इसight। तो यहां पर लिकाँगा यहां पितनी भी देवी देवता है उनको नहां पर आने के लिए लाते हैं इसमें तो इसे लिए और इसमें ना मैं डिस्नल प्रॉफर्टी जो भी मतलब जो भी अगर आपको कुछ करने में थोड़ा दिस्क ने लेना है